नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बहुत बेहतर तरीके से चल रही होगी। दोस्तों, आपकी तैयारी में सहयोग के लिए हम लोग एक अगली टेस्ट सीरीज लेकर के आए हैं आपको, जिसमें हम लोग आज पृथ्वी की उत्पत्ति एवं भूगर्भिक इतिहास, चट्टानें, ज्वालामुखी और भूकंप से रिलेटेड क्वेश्चंस, आयोग में कितने क्वेश्चंस आ सकते हैं या आए हुए हैं, इन प्रश्नों की श्रृंखलाओं को आज हम लोग देखेंगे और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे और साथ ही साथ एक अच्छी डिटेल भी प्राप्त करेंगे। तो आइए मित्रों, स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक को। जैसा कि आपको पता है दोस्तों कि हमारी संस्था जो है पचहत्तरवें अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य में बहुत सारी सुविधाएं आप लोगों को उपलब्ध करा रही है। तो जो बच्चे इच्छुक हों और चाहते हैं अपनी तैयारी बेहतर तैयारी करने के लिए तो हमारी संस्था से जुड़ सकते हैं और उनको भी एक बेहतर लाभ मिलेगा इससे, जिससे कि उनकी तैयारी अच्छे से हो पाएगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। ये पहला क्वेश्चन आज का है। क्वेश्चन है, निम्न विद्वानों में से किसने सुझाव दिया कि पृथ्वी की उत्पत्ति कैसे और धूल कणों से हुई? कैसे नहीं, यहाँ गैसे होना चाहिए दोस्तों, ठीक है, गैस से यानी गैसों से होना चाहिए। ये आपका यहाँ पर कैसे नहीं, गैस, गैसों, गैसों और धूल कण से हुई। ठीक है, तो ये सिद्धांत पूछ रहा है इसमें, निम्नलिखित विद्वानों में, में से किसने सुझाव दिया कि पृथ्वी की उत्पत्ति गैसों और धूल कणों से हुई, ये सेंटेंस आपका बनेगा। ठीक है, तो ऑप्शंस दे रहा है इसमें जेम्स जीन्स, दूसरा है एच अल्फावेन, तीसरे हैं एफ होयल और चौथे हैं ओ एडमिस स्मिड। इनका ऑटो स्मिड नाम है, ओ स्मिड, ठीक है, ऑटो स्मिड, इनको पूरा नाम इनका है, ये इस तरह से लिख लीजिए आप लोग, ऑटो स्मिड, ठीक है, ऑटो स्मिड। तो देखो दोस्तों, इसमें क्या है, पृथ्वी की उत्पत्ति के संदर्भ में गैसों से हुई है और धूल कणों से हुई है, ऐसा मानना है ऑटो स्मिड महोदय का मानना है। ठीक है, तो ऑटो, ऑटो स्मिड का जो है धूल और गैसों से पृथ्वी की उत्पत्ति हुई है, ऐसा मानना है ऑटो स्मिड महोदय का। ठीक है, इस तरह से बहुत सारे इसको और भी इसका नाम है अंतरता अंतरतारकीय धूल परिकल्पना भी इसे कहा जाता है, इसी को ही अंतरतारकीय धूल परिकल्पना। ठीक है, ये अगर एग्जाम में आ जाता तो आप भी तब भी ऑटो स्मिड करते, और अगर इसमें गैस और धूल से माना गया है तो ये भी यही करते आप। देखिए कुछ सिद्धांत है, मैं थोड़ा सा जिक्र कर ले रहा हूँ, आप लोग याद कर लीजिएगा कि किसका सिद्धांत क्या रहा है। जैसे टकराव का सिद्धांत किसने, टकराव के द्वारा पृथ्वी की उत्पत्ति हुई, इस किसने कहा है, ये बफन ने कहा है। किसने कहा है, बफन महोदय का स्टेटमेंट है। उसी तरह से वायव्य राशि सिद्धांत परिकल्पना किसने दी है? ये इमैनुअल कांट ने दी है। किसकी? वायव राशि के द्वारा जो है पृथ्वी की उत्पत्ति हुई है, ये इमैनुअल कांट का सिद्धांत है। निहारिका परिकल्पना किसने दी है? लाप्लास महोदय ने दी है, लाप्लास महोदय ने दी है, ठीक है। इसी तरह से उल्का परिकल्पना ये लाकियर महोदय ने दी है, लाकियर, लाकियर ने क्या दिया है? लाकियर ने दिया है उल्का परिकल्पना। क्या दिया है? उल्का परिकल्पना। इसी तरह से ग्रहाणु परिकल्पना है, चेम्बरलिन तथा मोल्टन ने दिया है। ग्रहाणु परिकल्पना चेम्बरलिन तथा मोल्टन ने दिया है। इसी के, इसके अलावा ज्वारीय परिकल्पना है तो जेम्स जींस एवं जेफरीज, इनका पूरा नाम हेरोल्ड जेफरीज था, जेम्स जींस तथा हेरोल्ड जेफरीज ने इन्होंने दिया था ज्वारीय परिकल्पना। द्वितारक परिकल्पना किसने दिया था? एच एन रसेल ने तथा लिटिलटन ने, ठीक है, एच एन रसेल तथा लिटिलटन ने द्वितारक परिकल्पना दी थी। इसके अलावा विखंडन सिद्धांत किसने दिया था? रासगन महोदय ने दिया था। सब याद कर लीजिए बच्चों, बारीकी से नोट कर लीजिए कहीं पे, ठीक है। exam में एक क्वेश्चन तो निश्चित तौर से बनता है टीजीटी पीजीटी में। विखंडन परिकल्पना मैंने बताया, रासगन ने दिया है। अगला है सीफिड परिकल्पना, इसको प्रोफेसर ए सी बनर्जी ने दिया है। सीफिड परिकल्पना पृथ्वी की उत्पत्ति के संदर्भ में सीफिड परिकल्पना ए सी बनर्जी। नौ तारक परिकल्पना किसने दी है? एफ होयल तथा लिटिलटन ने। किसने दिया है? एफ होयल तथा लिटिलटन ने दिया है। देखिए ध्यान रखिएगा, एच एल रसेल और लिटिलटन ने दिया है द्वितारक, और एफ होयल तथा लिटिलटन ने दिया है नौ तारा, नौ तारा परिकल्पना। तो नौ तारा परिकल्पना एफ होयल तथा लिटिलटन ने। इसके अलावा विद्युत चुंबकीय परिकल्पना doctor Hans Alfvén, doctor Hans Alfvén ने दिया है विद्युत चुंबकीय परिकल्पना, ठीक है। और इसके अलावा अभी आज मैंने अभी जो बताया है अंतर, अंतरतारकीय धूल परिकल्पना जो दी है ऑटो श्मिट ने दी है। निहारिका मेघ परिकल्पना किसने दी है? वान विसेकर, वान विसेकर साहब ने दिया है निहारिका मेघ परिकल्पना। और पूर्व ग्रह परिकल्पना किसने दी है? ठीक है, पूर्व ग्रह परिकल्पना ये गेराल्ड कुइपर, गेराल्ड कुइपर ने दी है पूर्व ग्रह परिकल्पना। और बिग बैंग थ्योरी किसने दी है? जॉर्ज लेमेतेयर, ये तो आपको पता ही होगा, ठीक है। तो ये कुछ सिद्धांत थे, पंद्रह सोलह सिद्धांत रहे हैं बेटा, ये सब आपको याद होने चाहिए। फिफ्टीन सिद्धांत कुल टोटल रहे हैं, ये याद आपको होने चाहिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन है, पृथ्वी की आयु निर्धारित करने में कौन सी विधि का प्रयोग किया जाता है? ठीक है, तो आपका ऑप्शन दे रहा है कार्बन डेटिंग, जीव, जीवाश्मों की आयु, ये कह रहा है, दूसरा कह रहा है जर्मेनियम डेटिंग, तीसरा है यूरेनियम डेटिंग और चौथा दे रहा है उपरोक्त में से सभी। तो जान लीजिए कि यूरेनियम डेटिंग के द्वारा जो है किसी भी पृथ्वी यानी पृथ्वी की आयु के संबंध में चट्टानों की आयु एक्चुअल में इससे पता की जाती है। तो चट्टानों की जो पृथ्वी की जिनसे निर्मित चट्टानें हैं उनकी आयु से आकलन करने पर ये पृथ्वी की आयु के बारे में पता चल जाता है। तो इसको यूरेनियम डेटिंग विधि कहा जाता है या रेडियोमेट्रिक विधि भी इसे कहा जाता है, यूरेनियम डेटिंग। और इसको मिल जाए अगर आपको लिखा हुआ इस तरह से आ जाए रेडियोमेट्रिक, रेडियोमेट्रिक, ठीक है, रेडियोमेट्रिक, ये आपका हो जाएगा आंसर, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। पृथ्वी की उत्पत्ति के संबंध में विचार और प्रतिपाद को, विचार एवं प्रतिपाद नहीं होना चाहिए यहाँ पर, यहाँ पर आपका सेंस कुछ और है, यहाँ पर है क्वेश्चन आपका पृथ्वी की उत्पत्ति के संबंध में, हम्म, संबंध विचार और प्रतिपाद में कौन स, में से कौन सा क्रम सही नहीं है, ये आपको बताना है। तो इसमें आपको बताना है, ये जो आप सिद्धांत हमने आपको बताया था उन्हीं सिद्धांतों में से आपको एक बताना है कि कौन किसके सिद्धांत से रिलेटेड नहीं है। तो चलो देखते हैं इस सिद्धांत के बारे में। सिद्धांत में से टकराव सिद्धांत के बारे में, तो टकराव सिद्धांत किसने दिया है, मैंने क्या बताया अभी आपको बताया था, बफन महोदय ने दिया था, तो ये करेक्ट आंसर हो जाएगा, बफन बिल्कुल सही है। तो क्वेश्चन पूछा है में से कौन सही नहीं है पूछा है, ठीक है। निहारिका परिकल्पना के बारे में मैंने बात की तो लाप्लास ने दिया है, अभी मैंने बताया, तो ये दोनों करेक्ट हैं आपका। फिर उल्का परिकल्पना के बारे में कह रहा है, उल्का परिकल्पना लाकियर ने दी, बिल्कुल सही है दोस्तों। इसके अलावा क्या है, ज्वारीय परिकल्पना की बात कर रहा है, तो ज्वारीय परिकल्पना किसने दी थी, जेम्स जींस, जींस एवं जेफरीज ने दी है, लेकिन यहाँ पर कह रहा है चैम्बरलिन और मोल्टन ने की है, ठीक है। तो चैम्बरलिन और मोल्टन के बारे में कहेगा तो ग्रहाणु परिकल्पना इन्होंने दी है, ग्रहाणु, ठीक है, ग्रहाणु परिकल्पना, क्लियर है। तो ज्वारीय परिकल्पना किसने दी है, जेम्स जींस एवं जेफरीज ने दी है ज्वारीय परिकल्पना, तो ये आपका करेक्ट आंसर नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूगर्भिक इतिहास को कितने कालखंडों में बांटा गया है, ठीक है। भूगर्भिक इतिहास को कित, कितने खंडों में बांटा गया है, तो कितने खंडों में बांटा गया है क्वेश्चन है, तो इसमें होना चाहिए आपका तो दोस्तों ये क्वेश्चन पूछ रहा है भूगर्भिक इतिहास को कितने कालखंडों में बांटा गया है। तो देख लीजिए इस क्वेश्चन में थोड़ी त्रुटि हो गई है। त्रुटि ये है क्वेश्चन में कि पूछा है कितने कालखंडों में बांटा गया है, तो एक्चुअली पांच कालखंडों में बांटा ही गया है और ये ऑप्शन में दे दिया जा चुका है आपको। तो पांच कालखंड कौन कौन से हैं? प्री कैम्ब्रियन युग है, पैलियोजोइक युग है, मेसोजोइक है, सेनोजोइक है और नियोजोइक। ये पांच कालखंड आपके दिए हैं, तो ये सभी होंगे दोस्तों पांचों, ठीक है। पांचों कालखंड में पांच कालखंडों में बांटा गया और सबसे अद्यतन जो वर्तमान समय में चल रहा है नियोजोइक काल चल रहा है आपका, ठीक है। तो ये चीज़ आपको थोड़ी जानने यहाँ पर आवश्यक थी, ये क्वेश्चन में ही आंसर है, यानी पांच कालखंडों में बांटा गया है आपको, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। महान हिम हिमयुग का संबंध किससे है? महान हिमयुग का संबंध किससे है, ये क्वेश्चन आपका देखें। ऑप्शन दे रहा है प्लिस्टोसीन काल से, ओलिगोसीन काल से, होलोसीन काल से और इओसीन काल से। तो आपको मालूम होना चाहिए कि प्लिस्टोसीन काल से इसका संबंध है, रिलेशन किससे है आपका? प्लिस्टोसीन काल से रिलेशन है बेटा, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। <clears throat> निम्नलिखित काल आ, काल कालों में से किसे प्रायः लघु हिमकाल माना जाता है? कौन सा एक काल जो था जो इसे लघु हिमा हिमकाल के रूप से जाना जाता है? तो इसमें जो काल पीरियड है ऑप्शन दे रहा है 750 से लेकर के 750 से लेकर के, यहाँ पर थोड़ा त्रुटिपूर्ण है, यहाँ पे मैं आपको करेक्ट कर दे रहा हूँ, इसमें होना ये चाहिए 750 से लेकर के 850 ईस्वी तक होना चाहिए, ठीक है, ये ऐसे होना चाहिए। फिर 950 से लेकर के बेटा 1250 ईस्वी, ठीक है, 1250 ईस्वी, और 1650 से लेकर के 1870 ईस्वी, ये क्वेश्चन आयोग में आया हुआ है, ठीक है। और आज से 8000 से 10000 वर्ष पूर्व ये दे रहा है। तो जान लीजिए कि निम्न कालों में से किस किसे प्रायः लघु हिमकाल माना जाता है, तो ये 1650 ईस्वी से लेकर के 1870 ईस्वी का जो पीरियड है, 1870 का, ये लघु हिमयुग के नाम से जाना जाता है, लघु हिम हिमकाल या हिमयुग। क्लियर है? तो ऑप्शन ये तीसरा करेक्ट हो जाएगा आपका। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में चलते हैं। डायनासोर का काल आज से कितने वर्ष पहले था? तो डायनासोर का काल बताइए आप लोग। पहला है पाँच करोड़, अट्ठारह करोड़, चालीस करोड़ और अस्सी करोड़ वर्ष पूर्व, ठीक है। तो इसमें से क्या हो जाएगा दोस्तों? अट्ठारह करोड़ वर्ष पूर्व था डायनासोरों का काल, ठीक है, जो कि आपका काल लगभग करीब में आप बात करेंगे तो ये इनका लगभग के करीब में ऑप्शन आपका यही अट्ठारह करोड़ के आसपास आ जाएगा, ठीक है।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। महाद्वीपीय अलग कैसे हुए, महाद्वीप अलग कैसे हुए? ठीक है, महाद्वीप कैसे अलग हुए? तो क्या रहा है, ज्वालामुखी फूटने से, विवर्तनिक क्रिया से, चट्टानों के वलन और भ्रंशन से, उपयुक्त में से सही से, सभी से। तो क्या होगा, बहुत ही आसान है। इसमें आधुनिक जो सिद्धांत है महाद्वीपों की उत्पत्ति के लिए वो क्या है, प्लेट विवर्तनिकी, प्लेट टेक्टोनिक सिद्धांत है, विवर्तनिक क्रिया से। ठीक है, तो ये ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, यानी दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित महाद्वीपों में से कौन गोंडवाना लैंड का भाग नहीं था? तो गोंडवाना लैंड के भाग कौन कौन से नहीं थे दोस्तों, आपको देखना है। देखिए गोंडवाना लैंड से क्या क्या बना है आपका, देखिए गोंडवाना लैंड से क्या है, दक्षिण अमेरिका बना है, अफ्रीका बना है, ऑस्ट्रेलिया बना है। ये आपका उत्तरी जो हिस्सा है, उत्तरी अमेरिका है, ये अंगारा लैंड का हिस्सा है। ठीक है, किसका है, पेंजिया का विभाजन जो है वो दो सिरों में होता है, लारेशिया है, लारेशिया था और गोंडवाना लैंड था। तो ऊपरी हिस्सा कहा जाता था लारेशिया, यहाँ से मैं कर रहा हूँ लारेशिया, ठीक है, और निचला हिस्सा जो था गोंडवाना लैंड, गोंडवाना लैंड, ठीक है। हम्म। तो ये लारेशिया है और ये जो आपका है वो वेगनर महोदय का महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत है। ठीक है, तो इन्होंने ऊपर पूरा हिस्सा जो था उसे गोंडवाना लैंड कहा था, उसको क्या पेंजिया कहा था, पेंजिया कहा था। और जो उसके चारों तरफ से जो सागरीय हिस्सा घिरा हुआ था उसे क्या कहा था, पैथालासा कहा था। तो ये दो भागों में बटा, बीच में तैंतीस भूसन्नति थी, तो ऊपरी हिस्से को, उत्तर वाले हिस्से को क्या कहा, अंगारा लैंड कहा, लारेशिया कहा, और दक्षिणी भाग को क्या कहा, गोंडवाना लैंड कहा। ठीक है, तो यहाँ पर जो हिस्सा बट रहा है दोस्तों, इसके बारे में आपको देखना है कि कौन कौन से हिस्से बट रहे हैं, तो ये आपका ऑप्शन ये हो जाएगा। अगर दक्षिण की बात करेंगे हम लोग कि मतलब गोंडवाना लैंड से और क्या क्या बना, तो दक्षिण अमेरिका बना, अफ्रीका बना, मेडागास्कर बना, अरब प्रायद्वीप बना, भारत उपमहाद्वीप जो बना है वो बना है आपका, ऑस्ट्रेलिया है, न्यूजीलैंड है, अंटार्कटिका, ये सब तमाम सारी चीज़ें जो गोंडवाना लैंड से बनी है। उत्तरी की अगर बात करेंगे तो अमेरिका, उत्तरी अमेरिका हो जाएगा, यूरोप हो जाएगा, ग्रीनलैंड हो जाएगा, ठीक है, ये सब चीज़ें आपकी आ जाएंगी, एशिया उससे रिलेटेड हो जाएगा। तो ये सब किस में आ जाएंगे दोस्तों, ये ऊपर वाले हिस्से में, जिसे क्या नाम कहते हैं हम लोग, लारेशिया के नाम से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पृथ्वी पर मूलतः एक ही विशाल भूखंड था जिसे क्या कहा जाता था? तो मैंने अभी बताया कि पूरे जो पृथ्वी हमारी है ये दो हिस्सों में बटी थी, एक तो स्थल हिस्सा था और एक दूसरा जलीय हिस्सा था। ठीक है, तो स्थल वाले हिस्से को मैंने क्या बताया था आपको, पेंजिया, पेंजिया, ठीक है, और जल वाले भाग को, भाग को पैथालाशा, पैथालाशा। तो क्वेश्चन पूछा क्या है, विशाल भूखंड को तो क्या कहेंगे, पेंजिया। ऑप्शन में क्या देखिए, पैथालाशा दे रहा, लारेशिया है, पेंसिया, और पेंजिया होना चाहिए, पेंजिया या पेंजिया, ठीक है। तो ये ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, पेंजिया हो जाएगा, करेक्ट, तीसरा सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी पर जीवन के प्रादुर्भाव का प्रथम जीवाश्म, जीवाश्मी साक्ष्य कब मिलता है? ये भी बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। इसके बारे में अगर देखेंगे आप तो आपको देखना होगा क्या ऑप्शन दे रहा है यहाँ पे। ऑप्शंस के अकॉर्डिंग देखिए, इसमें से कह रहा है पॉइंट ज़ीरो थ्री मिलियन वर्ष पूर्व, ठीक है। दूसरा कह रहा है थ्री मिलियन वर्ष पूर्व, चौथा कह रहा है फाइव मिलियन वर्ष पूर्व और चौथा कह रहा है टेन मिलियन वर्ष पूर्व। तो एग्जैक्टली जो होना चाहिए यहाँ पर तो होना ये चाहिए थ्री पॉइंट फाइव बिलियन वर्ष पूर्व। थ्री पॉइंट फाइव क्या होना चाहिए? Three point five, three point five billion वर्ष पूर्व, बिलियन, बिलियन वर्ष पूर्व, ठीक है, बिलियन वर्ष पूर्व होना चाहिए। तो ऑप्शन में अगर देखेंगे तो कहीं पर ये नहीं दे रहा है, तो यानी कि सारे ऑप्शन गलत हैं, यही आपका हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन आयोग में आया हुआ है जिसमें स्टार लगा हुआ है, यानी कि आयोग ने इसका जवाब बिल्कुल सभी को दे दिया है, सभी नंबरों को सबको मिले हैं ये नंबर। लेकिन आपको मालूम होना चाहिए कि कितने वर्ष पूर्व, लगभग करीब 3.5 बिलियन वर्ष पूर्व हुआ है प्रारंभ। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस घटना, निम्न में से किस घटना, घटना सेंस यहाँ पे होना चाहिए, घटना ने, घटना ने, किस घटना ने जीवों के विकास को, जीवों के विकास, जीवों के विकास को, जीवों को विकास, जीवों के होना चाहिए, जीवों के विकास को प्रभावित किया होगा। ठीक है, ये क्वेश्चन आपको है कि निम्नलिखित में से किस घटना ने जीवों के विकास को, जीवों के विकास को दो बार हो चुका है ये, जीवों के विकास को प्रभावित किया है। ठीक है, जीवों के विकास को प्रभावित किया है। तो पहला कह रहा है ऑप्शन के हिसाब से देखिए, कह रहा है महाद्वीपीय विस्थापन है, तो यहाँ पर प्रभावित किया होगा, ये त्रुटिपूर्ण थोड़ा हो गया दोस्तों, ये हट जाएगा यहाँ से। अब ऑप्शन दो तरह के हैं, ऑप्शन पहला है क्या है महाद्वीपीय विस्थापन, दूसरा हिमचक्र दे रहा है। ठीक है, तो देखते हैं हम लोग, महाद्वीपीय विस्थापन और हिमचक्र ये दो दे रहा है दोस्तों। तो इसमें से क्या क्या थे, तो आपको पता है, आपने प्रवाह सिद्धांत पढ़ा है, तो महाद्वीपीय विस्थापन है और हिमानी चक्र है, ये दोनों हो जाएंगे दोस्तों, दोनों करेक्ट हो जाएंगे आंसर आपके। क्या हो जाएंगे, दोनों करेक्ट आंसर हो जाएंगे दोनों। तो इसमें कूट में जो दे रहा होगा पहला दूसरा वही हो जाएगा आपका। तो ऑप्शन यहाँ पे कूट दूसरे नंबर का दे रहा है आपका। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, वलन क्रिया किसका परिणाम है? ठीक है, वलन की क्रिया किसका परिणाम है? तो कह रहा है ऑप्शन दे रहा है महादेशक देश, महादेश बल का, महादेश जनक बल का पहला ऑप्शन है। दूसरा है ये गलत लिखा हुआ है दोस्तों, ये त्रुटिपूर्ण है, ये होना ये चाहिए यहाँ पर भूविक्षेपी, भूविक्षेपीय, ठीक है, भूविक्षेपीय, भूविक्षेपीय यानी कि कोरियोलिस बल जिसे कहा जाता है, भूविक्षेपीय बल जिसे कोरियोलिस बल कहा जाता है, ठीक है। तीसरा है पर्वत निर्माणकारी बल, चौथा है बहिर्जात बल। तो यहाँ पर होगा आंसर आपका पर्वत निर्माणकारी बल, ठीक है। वलन क्रिया का परिणाम क्या होता है? पर्वत निर्माणकारी बल, ठीक है, ऑप्शन करेक्ट सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित पर विचार कीजिए, ठीक है। यहाँ पर कुछ ऑप्शंस दे रहा है दोस्तों, इसमें से आपको बताना है क्या निम्नलिखित पर ये चीज़ें हैं। फिर कह रहा है उपयुक्त में से कौन से पृथ्वी के पृष्ठ पर गतिक परिवर्तन लाने के लिए जिम्मेदार हैं। अब इनमें से बताना है कि पृथ्वी पे गतिक परिवर्तन लाने के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है। पहला कह रहा है विद्युत चुंबकीय, ठीक है, विद्युत चुंबकीय कह रहा है। दूसरा कह रहा है गुरुत्वीय बल, तीसरा कह रहा है पृथ्वी का घूर्णन, चौथा कह रहा है भूतापीय ऊर्जा, चौथा पांचवा कह रहा है प्लेट संचलन और छठा कह रहा है पृथ्वी का परिक्रमण। तो ये बात जान लीजिए कि गति लाने वाले दोस्तों, निम्नलिखित पे से पूछ रहा है पृथ्वी पर गतिक परिवर्तन लाने वाले के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है, तो बेटा सभी हो जाएंगे, सभी रिस्पॉन्सिबल हो जाएंगे टोटल, यानी एक से लेकर के छः पूरे खंड तक सभी सारे स्टेटमेंट जो दे रहा है वो सही, वो सभी हो जाएंगे। तो ऑप्शन देखते हैं क्या क्या दे रहा है ऑप्शन। ये देखिए ऑप्शन दे रहा है यहाँ पर, ये ऑप्शन है, तो यहाँ पर इन्होंने नंबरिंग नहीं किया, ए बी सी और डी। दोस्तों मैं थोड़ी सी क्षमा चाहूँगा आपसे कि ये थोड़ा सा त्रुटिपूर्ण जो आपको प्रश्न पत्र मिल रहे हैं, आप इससे बिल्कुल निराश मत होइएगा। हम लोग इसमें प्रयास कर रहे हैं, समय के साथ सारी चीज़ें इंप्रूव होती चली जा रही हैं। आप सिर्फ इतना ध्यान दीजिए, मैं क्वेश्चन को वहाँ सुधार दे रहा हूँ कि केवल एक्सप्लेनेशन पे ध्यान दीजिए और अच्छे क्वेश्चंस को केवल समझिए, ठीक है। बाकी चीज़ें धीरे धीरे समय के साथ सही हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सही कार्यक्रम में व्यवस्थित कीजिए। सही कार्यक्रम में व्यवस्थित करिए, ये जो चीज़ें हैं इनको सही कार्यक्रम में व्यवस्थित करना। पहला है, पहला सरीसृप, ठीक है, ये आपका क्या करना है इसमें से, इसके अलावा कुछ भी चीज़ें होंगी क्वेश्चन हम लोग इसको पढ़ लेते हैं दोस्तों। क्या कह रहा है क्वेश्चन में, ये कह रहा है पहला सरीसृप, पहला कीट, दूसरे नंबर पे, तीसरा कह रहा है कवक, कवक कह रहा है ये कवच, कवच वाले जीव, सॉरी कवच वाले जीव हैं, और चौथा कह रहा है पहला स्तनधारी। ये चार बताया है। इसके बाद क्या कह रहा है, उपयुक्त घटनाओं को पृथ्वी पर उनके उत्पन्न होने के कारण होने के कारण क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए तथा नीचे दिए गए कुछ सही उत्तर का चयन कीजिए, ठीक है, कुछ सही उत्तर का चयन करना है, ये आपको बताना है। क्या बताना है, उपयुक्त घटनाओं को पृथ्वी पर उनके उत्पन्न होने के कारण, ठीक है, होने के कारण क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए तथा नीचे कुछ सही उत्तर का चयन, ठीक है। इसमें कूट में बताना है कि कौन सी घटना पहले हुई है, आपको बस इतना बताना है। देखिए अब इसमें देखते हैं हम लोग कौन सी घटना पहले होती है, ये हमें जानना होगा, ठीक है। तो सबसे पहले घटना होती है कवक वाले जीवों के बारे में, ये नंबर एक पे होगा आपका।
दूसरे नंबर पर आपका हो जाएगा पहला कीट और तीसरे नंबर पे आपका हो जाएगा दोस्तों पहला सरीसृप, ठीक है, और चौथे नंबर पे आपका हो जाएगा ये जो बचा हुआ है पहला स्तनधारी, ठीक है, ये क्रम आपका चलेगा। तो इसके हिसाब से देख लीजिए कि पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा, जहाँ पर दे रहा पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा, ये क्रम कहाँ गया इनका, यानी कि सबसे पहले क्या होना चाहिए यहाँ पर, हाँ ठीक है, ये क्रम आपका ये हो जाएगा, क्योंकि इसमें क्या है पहले तीसरा होगा, फिर दूसरा, फिर पहला, फिर चौथा, ये आपका सी ऑप्शन। तो यहाँ पर ए, बी, सी और डी ऑप्शन इस तरह से होना चाहिए, तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। राजस्थान क्वेश्चन है, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। राजस्थान मरुस्थल और थार मरुस्थल, राजस्थान मरुस्थल और थार मरुस्थल निम्नलिखित में से किसका विस्तार है, ठीक है, किस काल का विस्तार। पहला दे रहा है प्लियोसीन काल का, दूसरा कह रहा है पैलियोसीन काल का, तीसरा आपका है प्लिस्टोसीन एवं अभिनव जमाव का, और चौथा है ओलिगोसीन का। तो बिल्कुल आपको जवाब अभी तक आ चुका होगा आप लोगों का, आशा करता हूँ प्लिस्टोसीन एवं अभिनव काल का है। इसी समय में क्या रेगिस्तान में, थार के रेगिस्तान का जमाव हुआ था, ठीक है, विस्तार हुआ था, ठीक है, रेगिस्तान बना था, ऐसे समझिए। अगला क्या है, परतदार चट्टानों के विषय में दिए गए निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। परतदार चट्टानों के संदर्भ में विचार स्टेटमेंट दे रहा है, कुछ स्टेटमेंट दिया है और उसमें बताना आपको है इन कथनों में से कौन से सही हैं, ठीक है। इन चार कथनों को आप पढ़िए और फिर इसके जवाब दीजिए। ऑप्शन देखिए क्या कह रहा है पहला, परतदार चट्टानों ने, परतदार चट्टानों ने पृथ्वी की सतह पर, चलिए नहीं जलीय होना चाहिए यहाँ पर, जलीय, जलीय, जलीय तंत्र द्वारा निर्मित होता है, जलीय तंत्र द्वारा निर्मित होता है। तो क्या कह रहा है, परतदार चट्टानों ने पृथ्वी की सतह पर जलीय तंत्र द्वारा निर्मित होता है। तो होना चाहिए परतदार चट्टानों की सतह पर, सतह पर जलीय तंत्र द्वारा, सतह पर, सतह पर जलीय तंत्र द्वारा निर्मित होता है, ठीक है, ये आपका पहला है स्टेटमेंट। दूसरा कह रहा है परतदार चट्टानों के निर्माण में पूर्व विद्यमान, पूर्व विद्यमान चट्टानों का क्षरण सीमित होता है, चट्टानों का क्षरण सीमित होता है। तीसरा ऑप्शन दे रहा है आपका कि परतदार चट्टानों में जीवाश्म होते हैं। चौथा दे रहा है आपका परतदार चट्टानों, चट्टानें विशिष्ट रूप से विशिष्ट रूप से परतों में पाई जाती हैं। तो कौन सा ऑप्शन इसमें से सही है ये बताना है आपको सारे में से। तो देखो ये है, जान लो, ये तो जान लो चट्टानें परतदार विशिष्ट रूप से परतों के रूप में पाई जाती हैं, ये तो बिल्कुल सही है। परतदार चट्टानों में जीवाश्म होते हैं, बिल्कुल होते हैं, ये भी सही आपका है। परतदार चट्टानों के निर्माण में पूर्व विद्यमान चट्टानों का क्षरण संबंधित होता है, बिल्कुल ऐसा है, ऐसा होता है, ये भी सही आपका है। और पहला कह रहा है परतदार चट्टानों ने पृथ्वी की सतह पर चलिए जलीय, मैंने बोला था यहाँ पे जलीय हैं, जलीय तंत्र द्वारा निर्मित होता है, बिल्कुल सही है, ये भी चीज़ें आपको सही है। तो चारों आपके कूट हैं, तो जहाँ पर चारों ऑप्शन दे रहा होगा वही करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। इसमें क्या दे रहा है, वन टू थ्री फोर सब ऑप्शन दे रहा है, तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा। अवसादी शैलों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? अवसादी शैलों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है, ये अवसादी शैलों के संदर्भ में बताना है। यह वे शैलें हैं जिनकी संरचना ताप तथा दाब पर निर्भर करती है, ठीक है, ये पहला आपका इसमें से पहला ऑप्शन है। दूसरा कह रहा है क्या, ये शैलें, ये शैलें क्रिस्टलीय हैं। तीसरा आपका ये देखिए यहाँ पर त्रुटिपूर्ण हो गया है दोस्तों, यहाँ पर ऑप्शन पहला ये होना चाहिए, दूसरा, तीसरा और चौथा ये होना चाहिए, ठीक है, तो क्षमा चाहूँगा। कह रहा है अवसादी शैलों के निम्नलिखित के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सत्य कथन सत्य है, यहाँ पर यह बताना है। चारों में से आपको कौन से कथन सत्य हैं ये बताना है। तो पहला कह रहा है ये वे शैलें हैं, ये वे शैलें हैं जिनकी, यहाँ पर जिनकी होना चाहिए दोस्तों, जिनकी, जिनकी संरचना ताप तथा दाब पर निर्भर करती है, गलत है ये। क्या कह रहा है इसमें से, ये कथन कौन सा सही है गलत है आपका। ये शैलें क्रिस्टलीय हैं कि अवसादी शैलों के बारे में कह रहा है, बात ध्यान रखिए अवसादी शैलों के बारे में कौन सा सत्य है, तो ये कह रहा है क्रिस्टलीय होती हैं, तो बिल्कुल गलत हो गया पहला। दूसरा कह रहा है ये शैलें, पहला कह रहा था जिनकी संरचना तथा ताप दाब पर निर्भर करती है, तो ये गलत हो गया आपका, ठीक है। दूसरा क्रिस्टलीय, ये भी गलत हो गया। तीसरा कह रहा है ये शैलें स्तरों में निश्चित हैं, ये ये शैलें स्तरों में निश्चित हैं, हाँ स्तरों में पाई जाती हैं बिल्कुल, कोयले की खदान वगैरह देखिए जब की जाती है तो परतदार चट्टानों में ही तो पाई जाती है, तो ऑप्शन ये सही हो जाएगा आपका। चौथा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बलुआ पत्थर, ठीक है, बलुआ पत्थर पर परतदार चट्टान है, बलुआ पत्थर एक परतदार चट्टान है, क्योंकि वह क्या है, क्योंकि वह क्या है, कह रहा है ऑप्शन मरुस्थल में बनती है, गर्मी से बनती है, पानी के नीचे बनती है, पहाड़ के ऊपर बनती है। तो ये बताना है किसके बारे में, बलुआ पत्थर के बारे में आपको बताना है, ठीक है। तो बलुआ पत्थर कहाँ बनता है, ये जल के नीचे बनता है दोस्तों, ठीक है, बलुआ पत्थर जो है जल के नीचे बनता है, तो ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा तीसरा, तीस थर्ड ऑप्शन आपका।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, आग्नेय चट्टानों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? कौन सा कथन सत्य है, किसके बारे में? आग्नेय चट्टानें। ध्यान रखिएगा किसके बारे में बात कर रहा है, आग्नेय चट्टानों के बारे में बात कर रहा है। तो कोई एक सही होगा इसमें से, आपको कौन सा सत्य है? तो कह रहा है उन, उसमें पूरा जीवाश्म बहुत कम होता है, पूरा जीवाश्म आग्नेय में पूरा जीवाश्म बहुत कम होता है। ये आपका क्या होता है, उसमें पूरा जीवाश्म बहुत कम होते हैं, तो आग्नेय चट्टानों में जीवाश्म कम होते हैं, हाँ ये तो है भाई। नेक्स्ट कह रहा है कि वे जल के लिए सरंध होते हैं, नहीं सरंध नहीं होते हैं, ये तो गलत है आपका, ये भी गलत है आपका। फिर कह रहा है वे क्रिस्टलीय तथा वे क्रिस्टलीय और अक्रिस्टलीय दोनों होते हैं, तो ये कह रहा है कौन सा, हाँ ये सही है, बिल्कुल एकदम एथेंटिक है कि क्रिस्टलीय और नॉन क्रिस्टलीय दोनों होते हैं, ठीक है, धात्विक और अधात्विक दोनों होते हैं। इसके बाद आपका है तो ये फिर हो गया, ये हो ही नहीं सकता आपका, ठीक है। चलिए अगला है, जब आंसर मिल गया तो कोई मतलब नहीं रह गया उसका। फिर आगे है अधोलिखित आ, कौन सी चट्टान में जीवाश्म नहीं पाए जाते हैं, ठीक है, किसमें जीवाश्म नहीं पाए जाते हैं? तो कह रहा है पहले कांग्लोमरेट में, ग्रेनाइट में, सैल में, बलुआ पत्थर में। तो देखो किसमें नहीं पाए जाएंगे दोस्तों, जो होगी आपकी अवसादी चट्टानों में तो पाए जाएंगे, जीवाश्म नहीं पाए जाते हैं। तो जीवाश्म नहीं पाए जाते हैं, ग्रेनाइट में नहीं पाए जाएंगे जीवाश्म, जीवाश्म नहीं पाए जाएंगे कहाँ पर, ग्रेनाइट में नहीं पाए जाएंगे, ठीक है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, रूपांतरित चट्टानों की उत्पत्ति खाली जगह चट्टानों से होती है, किन चट्टानों से होती है रूपांतरित शैलों के बारे में बता रहा है, तो आग्नेय चट्टानें कह रहा है, दूसरा कह तलछटी है, तीसरा कह रहा है आग्नेय तथा तलछटी दोनों में उपयुक्त में से कोई नहीं, तो ये बिल्कुल आग्नेय हो जाएगा और तलछटी चट्टानों से दोनों से पाए जाते हैं। ये रूपांतरित चट्टानें की उत्पत्ति, रूपांतरित चट्टानों की उत्पत्ति जो होती है वो इनसे होती है, ठीक है, आग्नेय एवं तलछटी दोनों से होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों, निम्नलिखित में से कौन सा रूपांतरित चट्टानों का उदाहरण नहीं है? रूपांतरित चट्टानों का उदाहरण नहीं है तो संगमरमर है, क्वार्ट्जाइट है, स्लेट है, ग्रेनाइट है, ठीक है, ये आपको बताना है इसमें से। तो क्वार्ट्जाइट चट्टाने का रूपांतरित चट्टानों का उदाहरण नहीं है, तो रूपांतरित संगमरमर रूपांतरित का उदाहरण है आपका, ठीक है। आपका क्वार्ट्ज है यह भी रूपांतरित चट्टानों का, स्लेट है यह भी रूपांतरित चट्टानों का, ग्रेनाइट आपका रूपांतरित चट्टानों का उदाहरण नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा समूह से संबंधित नहीं है? ठीक है, कौन सा समूह से संबंधित नहीं है? इसमें जो नीस है, बालुआ पत्थर है, चूना पत्थर है, बालुका है, ठीक है, बालू का यहाँ पत्थर होना चाहिए, पत्थर, बालू का पत्थर, ठीक है। इसके बाद सेल, तो क्या नहीं है, नीस जो है दोस्तों ना, ये समूह से संबंधित नहीं है। जो बाकी सभी आपके हैं ये अवसादी चट्टानें हैं। कौन सी हैं? अवसादी, अवसादी चट्टानें हैं, ठीक है। और जबकि नीस जो है वो कायांतरित चट्टान है, कायांतरित, कायांतरित चट्टान, कायांतरित चट्टान है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक मूल स्थल है? निम्नलिखित में से कौन एक मूल स्थल है, ये बताना है आपको। पहला कह रहा है दोस्तों ज्वालामुखी शंकु कह रहा है, दूसरा क्या अवशिष्ट पर्वत, तीसरा कह रहा है मोना मोनाड मोनाडनाक, ठीक है, मोनाडनाक, ठीक है। चौथा है अपर्दनात्मक जलप्रपात। तो कहना है आपको, बताना ये है इसमें कि कौन सा मूल स्थल है। तो मूल स्थल इसमें देखिए ज्वालामुखी शंकु हो जाएगा। शंकु मतलब होता है क्या? ज्वालामुखी शंकु मूल होता है। जब ज्वालामुखी धरती को तोड़ करके निकलता है तो उसका मैग्मा जो है इस तरह से श्रृंखलाबद्ध तरीके से ऐसे पास पास में कलेक्ट होता चला जाता है। तो ये क्या होता है, मूल स्थान से ऊंचा हो जाता है। तो यही जो शंकु के आकार की संरचना बन जाती है दोस्तों, यही जलोढ़ शंकु, सॉरी ज्वालामुखी शंकु कहलाता है, ठीक है, पर्वत। तो इसमें यह है मूल स्थल हो जाएगा, तो ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है ज्वालामुखी में से सबसे अधिक कौन सी गैसें निकलती हैं? ज्वालामुखी जब उद्गार होता है तो उसमें पूछ रहा है कौन सी गैस सबसे अधिक निकलती है, ये आपको बताना है। ऑप्शन दे रहा है जलवाष्प दे रहा है, दूसरा दे रहा है आपको सल्फर डाइऑक्साइड, तीसरा दे रहा है आपको हीलियम, चौथा दे रहा है कार्बन डाइऑक्साइड। तो सबसे ज़्यादा क्या निकलता है दोस्तों? जलवाष्प निकलता है, ये ध्यान में आप रखिएगा। और गैसें जो है इसकी अपेक्षा कम निकलती हैं, ठीक है। जलवाष्प यानी H two O, H two O निकलता है, जल, जलवाष्प की मात्रा सर्वाधिक पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत है? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, ये आपको पता होगा निश्चित तौर से। क्या कह रहा है? माउंट पिनाटुबे, पुनाटुबो, दूसरा है माउंट किलिमंजारो, तीसरा आपका है माउंट ताल, और चौथा कह रहा है माउंट कोटोपैक्सी। तो आपका क्या हो जाएगा? कोटोपैक्सी जो है सबसे ऊंचा ज्वालामुखी है, ठीक है। सबसे ज़्यादा ऊंचा कौन सा है? कोटोपैक्सी है दोस्तों, ठीक है, जिसकी ऊंचाई जो आपकी पड़ती है इतने किलोमीटर, ठीक है, पाँच हज़ार नौ सौ ग्यारह मीटर ये ऊंची है, ठीक है, पाँच हज़ार नौ सौ ग्यारह मीटर ऊंची है, जो कि विश्व की सबसे ऊंची जो चोटी है वो यही आपकी पड़ती है आपकी, ठीक है, माउंट किटो <clears throat> कोटोपैक्सी।
पृथ्वी के अंदर पीछे पिघले पदार्थों को क्या कहते हैं? ठीक है, निश्चित तौर से जानते हैं आप, लावा कहते हैं, बेसाल्ट है, ऑब्सीडियन है, उपयुक्त में से कोई नहीं, तो क्या कहते हैं? मैग्मा, लावा, इसी को मैग्मा कहते हैं दोस्तों। ठीक है, तो आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? क्या क्या पृथ्वी के अंदर पिघले पदार्थ को कहते हैं क्या? लावा कहते हैं। बेशक देखिए, हाँ ये चीज़ और भी देखिए, तो ये कहने के लिए पृथ्वी के अंदर पिघले पदार्थ को ये तो कहते हैं बेसाल्ट, जैसे बेसाल्ट की चट्टानें निर्मित होती हैं तो निकलता है क्या? मैग्मा के साथ निकलता है बेसाल्ट, तो वो भी आपका हो जाएगा। और ऑब्सीडियन यह भी हो जाएगा। तो उपयुक्त में से क्या कह रहा है? कोई नहीं। पिघले पदार्थ को क्या कहते हैं? मैग्मा, लावा होना चाहिए यहाँ पर आपका। तो ये आपका आंसर बिल्कुल। तो दोस्तों देखिए, क्वेश्चन थोड़ा सा टेक्निकल था और इसमें आपको बताना ये है कि पृथ्वी के अंदर पिघले पदार्थ को क्या कहते हैं। तो देखिए लावा, देखिए होता क्या है, जब मैग जो नीचे का लिक्विड होता है उसे कहते हैं मैग्मा, मैग्मा। अब मैग्मा जब धरातल को तोड़ के चला आता है तो उसे क्या कहते हैं? ऊपर आ जाता है तो बिछ जाता है लावा, तब वो लावा कहलाता है। तो इस नाते यहाँ पर ऑप्शन में जैसे लावा कह रहा है, बेसाल्ट कह रहा है, ऑब्सीडियन कह रहा है, उपयुक्त में से सभी कह रहा है, तो इसमें होना क्या चाहिए कि उपयुक्त में से कोई नहीं है। यहाँ पर क्या कह रहा है, इसमें से कोई नहीं है, तो यहाँ पर क्या ऑप्शन हो जाएगा? चौथा बिल्कुल हो जाएगा, उपयुक्त में से कोई नहीं होगा। क्यों? क्यों? क्योंकि यहाँ पर लावा लिख रहा है जबकि धरातल पर निकलने के बाद होगा, होना चाहिए था या मैग्मा, तो करेक्ट आंसर होता अगर मैग्मा तो सही हो जाता। इस नाते इनमें से कोई नहीं होगा, तो इस नाते चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे। लावा के ठोस होने के फलस्वरूप पृथ्वी के अंदर निर्मित चट्टानों को क्या कहते हैं? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, क्या कहते हैं? ऑप्शन देखिए, प्लूटोनिक चट्टानें हैं, रूपांतरित चट्टानें हैं, बाल्केनिक हैं, परतदार चट्टानें हैं, तो क्या प्लूटोनिक चट्टानें कहलाते हैं? ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। जवाब आप देते रहें दोस्तों, वीडियो को पॉज कर लिया करिए। क्वेश्चन कह रहा है ज्वालामुखी उद्गार नहीं होते हैं, कहाँ पर नहीं होते हैं? ऑप्शन देखिए, बाल्टिक सागर है, कैरेबियन सागर है, काला सागर है, कैस्पियन सागर है। तो बाल्टिक सागर जो है, ठीक है, बाल्टिक सागर में जो है बिल्कुल नहीं होते हैं। ये बाल्टिक सागर आप देख रहे हैं यूरोप, यूरोप के ऊपरी वाले हिस्से में आप जाइए, वहाँ पे नॉर्वे के पास, स्वीडन, फिनलैंड के पास देखेंगे बाल्टिक सागर कहाँ, ढूंढिए वहाँ पर ज्वालामुखी उद्गार नहीं होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, माउंट एटना, ठीक है, माउंट एटना क्या कह रहा है? एक पर्वत है, एक ज्वालामुखी है, एक पर्वत शिखर है, एक पठार है। तो क्या है? एक ज्वालामुखी, माउंट एटना तो आप जानते हैं एक ज्वालामुखी है, क्या है? एक ज्वालामुखी, माउंट एटना एक ज्वालामुखी पर्वत है, ज्वालामुखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्या है? ज्वालामुखी पर्वत माउंट सेंट हेलेंस कहाँ पर स्थित है? ठीक है, बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है। चिली में है, फिलीपींस में, जापान में, संयुक्त राज्य अमेरिका में। ठीक है, तो कहाँ पर स्थित है ये? संयुक्त राज्य अमेरिका में। कौन सा आपका है? आपका माउंट सेंट हेलेंस जो कहाँ पर है? संयुक्त राज्य अमेरिका में है। माउंट हेलेंस संयुक्त राज्य अमेरिका में है, स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों चलते हैं। मोनोलोआ एक सक्रिय ज्वालामुखी है, तो कहाँ का सक्रिय ज्वालामुखी है ये बताइए? अलास्का का, हवाई द्वीप का, इटली का, जापान का? तो हवाई द्वीप का है दोस्तों, यूएसए के हवाई द्वीप का। <coughs> सॉरी मित्रों, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। <coughs> निम्नलिखित में से कौन सक्रिय ज्वालामुखी है? कौन इसमें सक्रिय ज्वालामुखी है? तो पहला दे रहा है एकांकागुआ कह रहा है, दूसरा आपका बता रहा है कोटोपैक्सी, तीसरा कह रहा है माउंट एटना, चौथा कह रहा है फ्यूजियामा। ये चार ज्वालामुखियों के नाम दिए हैं, ठीक है। तो इसमें से कौन कौन सा आपको है ये बताना है आपको। तो ये बात जान लीजिए आप कि इसमें से ये फ्यूजियामा है, माउंट एटना है, कोटोपैक्सी ये भी है, और इसके अलावा पहला आपका जो था वो था एकांकागुआ, अकांकागुआ ये नहीं है दोस्तों, तो पहला नहीं होगा, बाकी से दूसरा तीसरा चौथा होगा। कूट में जो दे रहा है दूसरा तीसरा चौथा ये दे रहा है। यहाँ पर ऑप्शन ए बी सी और डी मेंशन होना चाहिए था, लेकिन ये नहीं कर पाया बच्चा, ठीक है। ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ये डी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अफ्रीका का सर्वोच्च पर्वत शिखर माउंट किलिमंजारो कहाँ पर स्थित है? कहाँ पर स्थित है, कौन सा है? माउंट किलिमंजारो की बात कह रहा है दोस्तों, कह रहा है केन्या में, मलावी में कह रहा है, तंजानिया में कह रहा है, जाम्बिया में कह रहा है, ठीक है। तो आपको मालूम होना चाहिए तंजानिया में स्थित है। तंजानिया में कौन सा पर्वत है? किलिमंजारो, माउंट किलिमंजारो तंजानिया में स्थित है। नेक्स्ट है किलिमंजारो एक है, क्या है? निश्चित तौर से क्या है? गिरी पर्वत है और क्या है? तंजानिया में स्थित है। किसी क्या चीज़ है ये? गिरी पर्वत आग्नेय गिरी है, हैं, आग्नेय चट्टानों से निर्मित एक गिरी यानी कि ज्वालामुखी गिरी है, पर्वत है। द्वीप ये कह रहा है तो ये नहीं होगा, नदी बिल्कुल नहीं होगा, श्रृंग ये भी नहीं होगा, तो ऑप्शन पहला करेक्ट हो जाएगा थर्टी सेवन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित ज्वालामुखियों में से किसे भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। किसे कहा जाता है प्रकाश स्तंभ, भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ किसे कहा जाता है? तो पहला कह रहा माउंट एटना, स्ट्राम्बोली, विसुवियस, किलिमंजारो। तो बताइए स्ट्राम्बोली को ही कहा जाता है क्या, जो इसको जो है भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ के नाम से जाना जाता है। तो ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा second option. Clear. Next question पे चलते हैं दोस्तों, संसार का सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? ये भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। विश्व का सबसे ज़्यादा सक्रिय ज्वालामुखी है। किलायु का नाम आपने सुना होगा। देखिए ऑप्शन क्या है, कोटोपैक्सी है, फ्यूजियामा है, किलायु, किरायु है। यहाँ पे किलायु होना चाहिए, किरायु नहीं होना चाहिए, किलायु, किलायु। तो ये फिर विसुवियस है। तो सबसे ज़्यादा सक्रिय ज्वालामुखी जो है वो कौन सा है? किलायु है दोस्तों। ये इंपॉर्टेंट आपके लिए है, ध्यान रखिएगा। ये किलायु ज्वालामुखी जो है सबसे ज़्यादा सक्रिय ज्वालामुखी है और यूएसए में पड़ता है, ठीक है। यूएसए के कहाँ पर? हवाई द्वीप में, हवाई द्वीप में।
ठीक है, तो आंसर आपका ये हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। ये आपका लास्ट क्वेश्चन है आज, फोर्टी नंबर का क्वेश्चन है, चालीसवां क्वेश्चन है। इसमें कह रहा है सूची वन सूची टू से मिलाना है आपको, ठीक है, इसमें मिलाना है आपको। कैसे मिलाना है आपको, क्या कह रहा है, माउंट एटना कह रहा है। माउंट एटना किससे रिलेटेड आपका है, तो माउंट एटना क्या है, कहाँ पर स्थित है ये बताना है। तो सिसिली द्वीप बता रहा है, बिल्कुल सही है। विसुवियस के बारे में कह रहा है, विसुवियस, विसुवियस किससे रिलेटेड है, क्या कह रहा है, इटली से रिलेटेड, बिल्कुल सही कह रहा है, ये भी सही है आपको। अगला है येरिबस कहाँ पर स्थित है, तो येरिबस जो आपका स्थित है वो आपका रास इक्वेडोर पे स्थित यहाँ पे बता रहा है। क्या बता रहे हैं, ये आपका इक्वेडोर ये बता रहा है, जो कि गलत आपका यहाँ पर दे रहा है, सुमेलित इसको करना था। फिर कोटोपैक्सी के बारे में कह रहा है, कोटोपैक्सी कहाँ का है, तो कोटोपैक्सी जो आपका है वो पड़ता है इक्वेडोर में। कोटोपैक्सी पड़ेगा यहाँ पर, ये होना चाहिए इक्वेडोर, कोटोपैक्सी होना चाहिए इक्वेडोर, ठीक है, ये आपका होना चाहिए। और येरिबस, येरिबस जो आपका दे रहा है, येरेबस उसका नाम है, येरेबस, मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ येरिबस, येरिबस, ठीक है, चलो कोई बात नहीं, सही है भी है। येरिबस के बारे में अगर हम बात करेंगे तो येरिबस आपका जो पड़ता है वो पड़ता है रॉस द्वीप में, एरिबस रॉस, यानी कि ये दूसरे का अपोजिट हो गया। येरिबस जो होता है ये इसका यहाँ हो जाएगा और कोटोपैक्सी का इक्वेडोर हो जाएगा, तो बाकी सब सुमेलित है। तो यहाँ पर इस तरह से क्वेश्चन था, यहाँ पर देखिए, अच्छा इसको इस, इसी रूप में इन्होंने दिया था, तो ये जान लीजिए ये करेक्ट है दोस्तों, ये करेक्ट है। फिर एरिबस जो है राजद्वीप में है, कोटोपैक्सी जो है इक्वेडोर में, इतना बस आपको समझना है। ये चारों आपको सुमेलित अब हो गए दोस्तों, ठीक है दोस्तों। तो इस तरह से ये क्वेश्चन चालीस क्वेश्चन की श्रृंखला जो है कंप्लीट हो चुकी है। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि ये आपको क्वेश्चन, अ, काफ़ी हद तक समझ में आया होगा। जो एक्सप्लेन करने लायक क्वेश्चन थे मैंने उसको एक्सप्लेन किया, आपको बताया है। बाकी क्वेश्चन ऐसे ही रिवीजन के फॉर्मेट में आप देख लीजिएगा, जिससे कि आपकी एक अच्छी तैयारी बन जाए दोस्तों। ठीक है दोस्तों, ऐसे ही तैयारी करते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई कुछ सीरीज के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत बहुत ध्यान रखिए और जय हिंद, जय भारत।